Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा second linear equation in one variable exercise 2.2। Today we discuss about the question number 11। Baichung's father is 26 years younger, जवान है, then बाईचुंग्स ग्रैंडफादर, उसके दादाजी से, यानी दोनों के एज का गैप क्या है, 26 ईयर का है। 29 years older than Baichung's, जो फादर हैं बाईचुंग से 29 ईयर्स ओल्डर हैं। तो इसमें हम बाईचुंग की ही एज को लेट कर लेते हैं। लेट जो बाईचुंग नाम का पर्सन है, बाईचुंग्स एज, उसकी एज मान लेते हैं एक्स ईयर्स के अंदर, वाई ईयर्स भी मान सकते हो आप, एक्स भी मान लेते हो, ठीक है। अब इसके फादर हैं, बाईचुंग के फादर से, तो फादर की एज हम निकाल लेंगे। अब वो बाईचुंग से कितने, बाईचुंग से 29 इयर्स ओल्डर बड़े हैं, यानी एक्स प्लस में 29 इयर्स। अब ग्रैंडफादर, उसके बाद हमारे पास ग्रैंडफादर्स एज, अब उनके बीच में फादर और ग्रैंडफादर के बीच में 26 ईयर का गैप है, यानी अगर फादर एक्स प्लस में 29 के हैं तो ग्रैंडफादर उसके क्या हैं, बड़े हैं 26 ईयर्स। अब ये तीनों पर्सन हो गए। अब according to question the sum of ages of all three persons, तीनों पर्सन्स की सम, यानी बाईचुंग, फिर उसके फादर और फिर उसके ग्रैंडफादर, सबकी एज का जो सम है क्या है, 135 ईयर्स। ऐड करेंगे एक्स, एक्स और एक्स, तीनों मिलाकर three x, twenty nine, twenty nine, fifty eight और ट्वेंटी सिक्स, एटी फोर, यहाँ से 135। अब ये इक्वेशन है, यहाँ पे वन बाय वन हम वेरिएबल की वैल्यू निकालेंगे। 84 को मूव करेंगे, three x equal to three hundred, one hundred thirty five. यहाँ ये नंबर प्लस का इधर जाएगा तो ये नंबर माइनस का हो जाएगा। हम 5 में से 4 गए, 113 में से 8 गए, 5, थ्री एक्स। अब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक्स को हम एज इट इज रखेंगे, 51, 3 यहाँ मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में, 3 से डिवाइड करेंगे 17, यानी जो एक्स की हमारे पास वैल्यू हो गई वो 17, यानी जो बाईचुंग था उसकी एज कितनी, 17 ईयर्स होगी। अब उसके फादर हैं, फादर की एज क्या होगी, उससे 29 ईयर्स बड़े हैं, प्लस में 29 कर देंगे, 6 और 46। अब ग्रैंडफादर्स की एज, अब फादर क्या है 46 और ग्रैंडफादर उससे फिर 26 ईयर्स और बड़े हैं, तो यहाँ से इनको ऐड करेंगे 72, तो तीनों पर्सन्स की एज होगी ये Now question number 12, 15 years from now, आज से 15 इयर्स आगे Ravi's age will be 4 time his present age, उसकी प्रेजेंट एज का 4 टाइम्स होगी। सबसे पहले तो हमें प्रेजेंट एज का क्लियर होना चाहिए, तो let present age of Ravi, Ravi की प्रेजेंट एज एक्स ईयर्स मान लेते हैं। अब according to question statement write करेंगे। आज से, यानी आज से, आज इसकी एक्स है, 15 ईयर्स आगे, 15 साल आगे, यानी प्लस होगी, will be यानी आगे होगी, कितनी होगी, रिजल्ट होगा ये 4 times his present age, 4 times his present age, present age का 4 गुना होगी, 4 टाइम्स होगी। अब यहाँ से x प्लस में 15, 4x, यहाँ पे वेरिएबल है और यहाँ भी वेरिएबल है, इनको एक साथ रखेंगे, इसको नहीं लेके जाएंगे हम, इसको लेके आएंगे क्योंकि यहाँ छोटा नंबर है, इसको वहाँ पे लेके जाएंगे। X is equal 15 is equal to four x, x यहाँ माइनस प्लस का, सॉरी यहाँ जाकर माइनस का हो जाएगा। रिमेनिंग इज थ्री एक्स और यहाँ पे 15। अब हमें x की वैल्यू निकालनी है, 15 एज इट इज, 3 को यहाँ से मूव करेंगे राइट से लेफ्ट की तरफ, ये नंबर यहाँ मल्टीप्लाई में, इधर जाके डिवाइड में, 3 से डिवाइड करेंगे, 3 5 जा 15, यानी जो रवि की प्रेजेंट एज है, x हमने लेट किया था 5, तो 5 ईयर्स होगी इसकी प्रेजेंट की एज। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए रैशनल नंबर। अब हमारे पास रैशनल नंबर है तो हमें लेट करना पड़ेगा, लेट ए रैशनल नंबर, उसको हम y माने x माने, आपकी चॉइस है। यू मल्टीप्लाई इट, हमने अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्योंकि स्टेटमेंट बनानी है हमें, मल्टीप्लाई हमें किसको, इसको फाइव बाई टू से, यानी फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे उस नंबर को। अब इस प्रोडक्ट में, इस प्रोडक्ट के अंदर ऐड करेंगे टू बाई थ्री, ऐड करेंगे two by three. You get, get मतलब आपको रिजल्ट मिला क्या, minus seven by twelve, minus seven by twelve. ये हमारी स्टेटमेंट हो गई, इसके अकॉर्डिंग चलते हैं। अब यहाँ से five by two y plus में two by three equal to minus seven by में ट्वेल्व। इस नंबर को मूव करेंगे, लेफ्ट से राइट की तरफ जाएंगे, इक्वल से five y, five by two y equal to minus seven by twelve. अब ये नंबर यहाँ प्लस का है, इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। ये हमारी रैशनल नंबर है, एलसीएम लेके सोल्व करेंगे। इसका एलसीएम 3 12 को कंप्लीटली डिवाइड करता है तो हमेशा बिग नंबर एलसीएम होता है, तो 12 इसका एलसीएम होगा। 12 को 12 से डिवाइड करोगे 1, सेवन वन जा सेवन, माइनस का माइनस रहेगा। 3 से डिवाइड करेंगे 4 जा पे गया और 4 टू जा 8।
अब ये नंबर हमारे पास दोनों के साइन सेम है, सेम साइन होता है नंबर्स को मिलाते हैं, सेवन में एट मिलाएंगे माइनस के फिफ्टीन, माइनस के मिलाए तो माइनस का साइन रहेगा बाई में ट्वेल्व। अब यहाँ से five by two y equal to minus fifteen by में ट्वेल्व, वाई की वैल्यू निकालनी है, minus fifteen by twelve already है। अब ये नंबर वाई के डिवाइड में था तो ऊपर जाएगा उधर मल्टीप्लाई में, और ये वाई के मल्टीप्लाई में था तो ये नंबर नीचे आएगा, यानी इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, जो नीचे नंबर ऊपर चला जाएगा, जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगा। फाइव से कट करेंगे थ्री जा पे, टू से कट करेंगे सिक्स जा पे। अब थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स। वाई की वैल्यू क्या होगी, माइनस का तो ऑलरेडी है वन और बाय में टू, तो y is minus one by two. This is the rational number. Dear students, if you like our video then like and share the video.